नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं जो आज आपकी एसएससी जीडी का 10 जनवरी को सेकंड शिफ्ट में एग्जाम कंडक्ट हुआ है। ये 11:45 से 12:45 वाली शिफ्ट है। इस शिफ्ट में पूछे गए जीके के टोटल जो 20 सवाल पूछे जाते हैं उनमें से 17 एग्जैक्ट सवाल हैं वो मिल चुके हैं स्टूडेंट की रिव्यू द्वारा। आप भी अपने शिफ्ट में पूछे गए सवाल भेज सकते हो। इसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना होगा और इसकी pdf फाइल के लिए भी टेलीग्राम से जुड़ जाएगा। जो न्यू कैंडिडेट है टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, ऑलरेडी ढाई लाख कैंडिडेट यहाँ पर फायदा उठा रहे हैं। आप भी pdf फाइल वगैरह वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और प्रीवियस ईयर पेपर के लिए भी आप वेबसाइट विजिट कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। शुरुआत करते हैं सेकंड शिफ्ट का पहला सवाल। अब नोट से सवाल बार बार पूछे जा रहे हैं, इससे पहले पूछा गया था नोट के पीछे जो चित्र अंकित है वो किसका, यहाँ पर पूछा पचास रुपये का जो नया नोट है वो किस कलर का है, तो वो कुछ ब्लू टाइप का रहता है, फ्लोरोसेंट ब्लू कलर हो जाएगा। इसी प्रकार सभी जो नए नोट हैं उनका कलर आपको पता होना चाहिए। जैसे पाँच सौ रुपये है वो स्टोन ग्रे, और दस रुपये का नया नोट है चॉकलेट ब्राउन, बीस रुपये का कलर है वो ग्रीनिश येलो हो जाएगा, सौ रुपये का ब्लू ग्रीन है, और दो हज़ार रुपये का है वो मेजेंटा यानी जो गुलाबी टाइप का कलर है। आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बता, जो कैंडिडेट एसएससी जीडी का एग्जाम पहली बार देने जा रहे हैं और एग्जाम में उनको लगता है, बहुत से कैंडिडेट ने आज एग्जाम भी दिया है, कमेंट सेक्शन में बताना किस प्रकार से आपने कितने सवाल अटैम्प्ट किए हैं। पूरे सवाल अटैम्प्ट करने के लिए टाइम मैनेजमेंट बेहतर करना आवश्यक है। कोई भी एग्जाम को क्रैक करना उसकी स्ट्रेटजी में मॉक टेस्ट हमेशा रहता है। मॉक टेस्ट देने से कोई मतलब नहीं रहता, उसका एनालिसिस करना। जो भी आप मॉक टेस्ट देते हो बार बार आप कहाँ पर गलतियाँ कर रहे हो, तो टेस्ट बुक इसके लिए सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है जहाँ आपको आपको ईयरली Testbook Pass अभी डिस्काउंट के तहत मिलने वाला है। टीटीजी के कूपन कोड यूज़ कर लेना, एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। इसमें सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट, वो भी एग्जाम ओरिएंटेड, एक बार पास ले लीजिएगा। और 640 प्लस एग्जाम्स के जितने भी स्टेट और सेंट्रल लेवल गवर्नमेंट एग्जाम्स होते हैं, एक ही पास में लाखों कैंडिडेट यहाँ पर ऑलरेडी मॉक टेस्ट दे रहे हैं। जो एग्जाम का माहौल होता है उसी प्रकार से यहाँ पर मॉक टेस्ट देते हैं। सत्रह लाख एक्टिव यूजर्स हैं। एग्जाम का इंटरफेस डैशबोर्ड है, जो न्यू कैंडिडेट है जरूर चेकआउट कीजिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टीटीजी के कूपन कोड यूज़ कर लेना, एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। टेस्ट बुक पर सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट एक ही पास में मिल जाएंगे। अब देखिए अपन नोट की बात कर रहे हैं। नोट से अक्सर तीन सवाल पूछे जाते हैं, या तो उनका कलर पूछेगा, सेकंड उनकी विमा यानी डायमेंशन पूछ लेगा, उनकी साइज़ वगैरह है, जो कि एनटीपीसी रेलवे एग्जाम में टीसीएस ने पूछा था। थर्ड क्या पूछा जाता है नोट में, थर्ड उनके पीछे क्या चित्र अंकित है। अब मैं बता देता हूँ उनकी डायमेंशन क्या है। जैसे दो हज़ार रुपये का जो नया नोट है उसकी बीमा की बात करेंगे, साइज़ की बात करेंगे तो छियासठ एम एम मल्टीप्लाई एक सौ छियासठ एम एम, एम एम यानी मिलीमीटर है, एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर होते हैं। तो दो हज़ार नोट की ये साइज़ है छियासठ मल्टीप्लाई एक सौ छियासठ है, जो कि लंबाई और चौड़ाई का ये रेशियो है। पाँच सौ रुपये का आप देखेंगे तो इसकी चौड़ाई वो, वही है आपकी छियासठ है, लंबाई एक सौ पचास है, यानी थोड़ी कम है दो हज़ार से पाँच सौ की। उसके बाद दो सौ रुपये के नोट की देखेंगे, इसकी छियासठ मल्टीप्लाई एक सौ छियालीस है, तो ये इससे भी थोड़ी कम हो जाएगी। फिर सौ रुपये का देखेंगे, इसमें भी छियासठ है लेकिन और चार कम हो गई, एक सौ बयालीस हो गई। तो चार यहाँ पर आपने देखा एक सौ पचास से एक सौ छियालीस, फिर एक सौ छियालीस से एक सौ बयालीस हो गया। इसी प्रकार पचास का देखेंगे छियासठ मल्टीप्लाई एक सौ पैंतीस हो गया, इसमें और थोड़ी ज़्यादा कम हुई है। फिर यहाँ पर बीस रुपये का नोट है, इनकी तिरसठ हो गई। अब यहाँ पर ये विड्थ भी आपकी कम हो रही, तिरसठ हो गई बीस रुपये में, तिरसठ मल्टीप्लाई एक सौ उनतीस है, दस रुपये में तिरसठ मल्टीप्लाई एक सौ तेईस हो जाएगी, इसमें भी यहाँ पर कम हुई है चार। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं दस रुपये का नोट, बीस रुपये का नोट, इन पर किनका चित्र अंकित है। तो दस रुपये में आप देखेंगे कोणार्क का सूर्य मंदिर मिल जाएगा जो उड़ीसा में है। बीस रुपये में एलोरा की गुफाएं अंकित है। पचास का हम्पी का रथ आप रथ देखने को मिलेगा, कर्नाटक में है जो कि। सौ रुपये में रानी की वाव गुजरात में। दो सौ रुपये के नोट के पीछे सांची का स्तूप है जो मध्य प्रदेश में है। पाँच सौ रुपये में रेड फोर्ट आपको चित्रित मिलेगा। दो हज़ार में मंगलयान वहाँ पर अंकित है। नेक्स्ट वाले ओलंपिक में भारत का प्रथम ध्वजवाहक फ्लैग बैरियर का पूछा है ओलंपिक में। अब देखिए भारत ने पहली बार ओलंपिक में वैसे उन्नीस सौ में पार्टिसिपेट किया था, लेकिन इंडियन नहीं था, टीम नहीं भेजी थी उसमें भी। ओलंपिक में भारत का प्रथम ध्वजवाहक रहा है वो उन्नीस सौ बीस का ओलंपिक, वो भारत का एक तरीके से पहली टीम भेजी थी इसी ओलंपिक में। तो वहाँ पर पूर्णिमा बनर्जी ये एथलेटिक्स थे, ये भारत के फ्लैग बैरियर रहे थे। लेटेस्ट जो ओलंपिक दो हज़ार बीस में हुआ है, मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह ये ध्वजवाहक रहे हैं दोनों। अब देखिए जो आईओसी के द्वारा होता है ग्रीष्मकालीन समर ओलंपिक है, अठारह सौ छियानवे में यूनान के एथेंस में इसकी शुरुआत हुई थी और पहला शीतकालीन उन्नीस सौ चौबीस में हुआ था, समर अठारह सौ छियानवे में हुआ था। और यहाँ पर भारत ने पहली बार उन्नीस सौ में ओलंपिक में भाग लिया, लेकिन एकमात्र खिलाड़ी जो कि एंग्लो इंडियन था, नाम है नॉर्मन प्रिचार्ड है, वो ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया था और दो उन्होंने रजत पदक भी जीते थे सिल्वर। और उन्नीस सौ बीस में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों के लिए पहली बार एक टीम भेजी गई थी। अब लेटेस्ट स्थिति भारत की क्या है, दो हज़ार बीस तक ओलंपिक हो चुका है, उसमें भारत के ये स्पॉट वाइज मेडल काफ़ी बार टीसीएस पूछती है, रेलवे एग्जाम पूछे हैं, तो ये सभी फैक्ट मैंने रेलवे की पीडीएफ फाइल में ऑलरेडी दे रखे हैं, वो भी आप डाउनलोड कर सकते हो। जो एनटीपीसी में सवाल पूछे गए थे बार बार वहाँ से काफ़ी सवाल रिपीट हो रहे हैं। स्टैटिक जीके काफ़ी बेहतरीन कंटेंट वहाँ पर मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, website top trending GK dot in से आप डाउनलोड कर सकते हो। अब देखिए अलग अलग स्पॉट वाइज हैं, वो भी आपको पता होना चाहिए। फील्ड हॉकी में भारत के टोटल सबसे अधिक बारह मेडल, जिसमें आठ गोल्ड, एक सिल्वर, तीन ब्रॉन्ज है। उसके बाद पूछा जाता है शूटिंग में टोटल कितने, तो वो चार हैं, एक गोल्ड, दो सिल्वर, एक ब्रॉन्ज है। एथलेटिक्स में एक अभी आया है जो जेवलिन थ्रो में नीरज चोपड़ा, दो सिल्वर है ऑलरेडी, तीन हो जाएंगे। रेसलिंग में पाँच ब्रॉन्ज, दो सिल्वर है, गोल्ड नहीं आया रेसलिंग में तो सात रेसलिंग के हैं। बैडमिंटन के तीन है, एक सिल्वर, दो ब्रॉन्ज। बॉक्सिंग में तीन ब्रॉन्ज है, टेनिस में एक ब्रॉन्ज है, वेट लिफ्टिंग में एक सिल्वर, एक ब्रॉन्ज, दो मेडल है। इस प्रकार भारत के टोटल पैंतीस मेडल हो जाते हैं, दस नौ सोलह, यानी दस गोल्ड नौ सिल्वर, एक सिल्वर कम है लेकिन ब्रॉन्ज यहाँ पर अधिक है। और भी ओलंपिक से फैक्ट आधारित सवाल पूछे जाते हैं, इसका ऑलरेडी एक वीडियो पड़ा हुआ वो आप देख सकते हो, जिसमें ओलंपिक पूरा कवर है, जहां से कोई भी सवाल नहीं छूटेगा। फिर भी ऊपरी तौर पर मैं आपको बता देता हूं, जैसे ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला काफ़ी बार पूछा जाता है, कर्णम मल्लेश्वरी है, वेट लिफ्टिंग है, दो हज़ार के सिडनी ओलंपिक में जीता था। महिला पहलवान का पूछ ले जिन्होंने ओलंपिक में मेडल जीता वो साक्षी मलिक है, दो हज़ार सोलह के रियो ओलंपिक में ब्रॉन्ज जीता था। ओलंपिक में पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलेटिक्स पूछे तो नीरज चोपड़ा हो जाएंगे। एंग्लो इंडियन को छोड़ दे तो नीरज चोपड़ा ही है, जेवलिन थ्रो में गोल्ड जीता है इन्होंने, स्पेशल गोल्ड मेडल में तो एक ही है, बाकी जो प्रिचार्ड हैं उन्होंने जीता था सिल्वर।
व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा में प्रथम गोल्ड इंडिविजुअल है, टीम नहीं, टीम में तो हॉकी में आ गया था, लेकिन व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा में प्रथम गोल्ड अभिनव बिंद्रा ने जीता था 2008 के बीजिंग ओलंपिक में। ओलंपिक में भारत का पहला व्यक्तिगत पदक आया था उन्नीस सौ बावन के हेलेंस के ओलंपिक में आया था खसाबा दादा साहेब जाधव ने। इस प्रकार ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट बन जाते हैं ओलंपिक में। और व्यक्तिगत इसमें भी अलग अलग पूछे जाते हैं, एक से अधिक मेडल किसने जीते हैं। किसी भी ओलंपिक में भारत में सबसे अधिक मेडल अनुसार टोक्यो ओलंपिक 2020 तक कुल सात मेडल हैं, जो कि अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। ओलंपिक में 2020 में भारत का सबसे अधिक बेस्ट प्रदर्शन हुआ था, एक गोल्ड, दो सिल्वर, चार कांस्य के साथ में। और व्यक्तिगत इंडिविजुअल में टीम को छोड़ूं तो इंडिविजुअल में एक से ज़्यादा मेडल अब तक दो खिलाड़ी हैं, जिसमें सुशील कुमार ने रेसलिंग में जीता है 2008 की चीन में कांस्य ओलंपिक और 2012 की यूके में सिल्वर, दो मेडल सुशील कुमार के, दो ही पीवी सिंधु के, पीवी की एक सिल्वर एक ब्रॉन्ज है, तो दो मेडल पीवी के हैं। और छह बार छह ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीत चुकी है भारतीय हॉकी टीम है। नेक्स्ट वाला अपन देख लेते हैं यहाँ पर 2022 में त्रिपुरा से राज्यसभा सदस्य कौन, त्रिपुरा से राज्यसभा सांसद कौन नियुक्त हुए हैं, तो बिप्लव कुमार देव हुए हैं 22 सितंबर 2022। अब करंट अफेयर्स देखें तो लगभग अगस्त सितंबर को ज़्यादा फोकस कर रहा है यहाँ पर। जैसे जैसे एग्जाम डेट बढ़ेगी लेटेस्ट करंट अफेयर और बढ़ता जाएगा, अक्टूबर नवंबर इस प्रकार भी सवाल आपको देखने को मिलेंगे। तो लेटेस्ट वाले लास्ट छः मंथ के आई थिंक कवर करेंगे तो सबसे बेहतरीन रहेगा। आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है, ये सवाल, और सवाल हमेशा ऑथेंटिक होते हैं, जो कैंडिडेट रेगुलर देखते हैं उनको पता है, तो आप जुड़ जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना। आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है ये, इजी वाले जो आठ शास्त्रीय नृत्य हैं देख लो भाई, इजी सवाल बनता है यहाँ से। कुचिपुड़ी भरतनाट्यम तमिलनाडु का, कथकली केरल का, मोहिनीअट्टम केरल का, कुचिपुड़ी हो गया, ओडिसी ये तो नाम से ही है, कथक उत्तर प्रदेश और क्षत्रिय नृत्य यहाँ पर आने वाले सेट में मिलेगा आपको, असम का है। बैडमिंटन में कितने अंक का गेम होता है, जैसे ही अंक हो जाएंगे वो जीत जाएगा। जैसे इक्कीस पॉइंट का गेम होता है, बीस बीस पर टाई हो जाता है, इक्कीस पॉइंट ले लिया जिन्होंने वो विन हो जाएगा। अब टेबल टेनिस की बात करें तो ग्यारह पॉइंट का होता है, वॉलीबॉल में पच्चीस पॉइंट का होता है। दो हज़ार ग्यारह में सबसे अधिक महिला साक्षरता दर है केरल की है, और भारत की साक्षरता जो लिटरेसी रेट है वो चौहत्तर फीसदी है दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के अकॉर्डिंग। और इसमें भी स्टेट वाइज आप देखेंगे केरल सबसे अच्छी पोजीशन पे है, प्रथम रैंक है साक्षरता में तिरानवे पॉइंट इक्यानवे फीसदी यहाँ पर साक्षरता दर है। और उसके बाद लक्षद्वीप आता है, वैसे ही यूटी में आ जाता है। स्टेट में सेकंड आप देखेंगे तो मिजोरम आपको देखने को मिलेगा। सबसे कम साक्षरता में बिहार का नंबर आता है, बिहार में बहुत कम साक्षर है। उससे पहले अरुणाचल प्रदेश है, ये सबसे कम साक्षरता वाले राजस्थान, झारखंड। लिंगानुपात में भी फर्स्ट केरल है, साक्षरता में भी केरल है, और लिंगानुपात में सबसे नीचे है हरियाणा। नेक्स्ट वाला रेडॉक्स अभिक्रिया, मतलब जहां पर ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों हो रहा है एक साथ है, ऑक्सीजन ऐड हो रहा है एक साथ, ऑक्सीजन जा रहा है, तो दोनों रिएक्शन एक साथ। जैसे आप देखेंगे उदाहरण में अलग हो सकता है ऑप्शन में, जैसे एच टू सल्फ्यूरिक एसिड की कार्बन से मैं रिएक्शन कराऊंगा, कार्बन के साथ ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, एक तरीके से कार्बन का क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है। और हाइड्रोजन आप देखेंगे ओ कितने थे, ऑक्सीजन चार थे, यहाँ पर एक ही रह गया, तो इसका कहीं ना कहीं अपचयन हो रहा है, ठीक है, तो दोनों एक साथ हो रहे हैं, यानी ये हो जाएगी आपके रेडॉक्स रिएक्शन। और नेक्स्ट देखते हैं ये थोड़ा स्पष्ट सवाल नहीं मिला है, बालकृष्ण बता रहे हैं, लेकिन आगे क्या था, कुछ बता रहे हैं बीपी, कुछ बी बी बता रहे हैं। तो ये बालकृष्ण से कोई पूछा गया है, नृत्य का पूछा है या फिर वाद्य यंत्र का पूछा है। यदि बालकृष्ण की बात करें और सवाल में मेंशन था उनको कोई अवार्ड भी मिला है, पद्म अवार्ड वगैरह। तो बालकृष्ण एक कर्नाटक संगीत, डी बालकृष्ण की बात करूँ तो कर्नाटक संगीतकार है, मैसूर परंपरा में वीणा बजाते हैं डी बालकृष्ण। बाकी स्पष्ट सवाल नहीं मिला है। यामिनी कृष्ण मूर्ति भी बता रहे हैं, तो यामिनी कृष्ण मूर्ति है, ये भारतनाट्यम और कुचिपुड़ी नृत्य के एक भारतीय नर्तकी हैं। 2001 में इन्हें पद्म भूषण जरूर मिला है। पांचवी और छठी पंचवर्षीय योजना, प्रथम सेट में भी पंचवर्षीय योजना मैंने सारा डिटेल सहित बताया था कि दो तीन जो बीच में गैप रहते हैं उसका आपको स्पेशल पता होना चाहिए, जिसमें ये भी मेंशन किया था कि पांचवी पंचवर्षीय योजना पूरी नहीं हुई है, तो उससे बाद गैप पड़ गया था, वो रोलिंग प्लान का था, अठहत्तर से अस्सी के मध्य रोलिंग प्लान था। तो ये plan holiday plan, rolling plan, ये आप देखेंगे अठहत्तर से अस्सी। अब देखिए पहली और दूसरी रेगुलर, तीसरी रेगुलर है, यानी पाँच पाँच वर्ष के अंतर में हो रहे थे, इक्यावन से जब शुरुआत हो गई थी। अब देखेंगे तीसरी और चौथी, तीसरी और चौथी के मध्य हॉलीडे आ गया, ठीक है। फिर पांचवी और छठी के मध्य रोलिंग प्लान, पहला हॉलीडे होता है फिर रोलिंग होता है, तो प्रथम प्लान हॉलीडे हो जाएगा तीसरी और चौथी के मध्य, पांचवी और छठी के मध्य रोलिंग प्लान है। और एक लास्ट में आता है एनुअल प्लान, एनुअल प्लान है, अब सातवीं और आठवीं के मध्य गैप है, वो है एनुअल प्लान। तो हॉलीडे, उसके बाद आपके रोलिंग, फिर एनुअल हो जाएगा। नेक्स्ट वाला देखते हैं, खाने की शुरुआत मुख किस में खुलता है। अब खाने की शुरुआत होती है लार से ही हो जाती है, पाचन की शुरुआत आपके, तो वो मुख गुहा जो स्थान खाली रहता है ना आपके जबड़ों के बीच, मुख गुहा बक्कल कैविटी जिसे बोलते हैं, आहार नाल का प्रथम भाग इसे कहेंगे। तो खाना मुख गुहा में जाता है, वहीं से शुरुआत हो जाती है। बक्कल कैविटी में मुख्य रूप से दांत, जीभ, लार ग्रंथियां होती है, सभी मुख गुहा के अंतर्गत आती है। तो आहार नाल के प्रमुख भाग में मुख गुहा पहले स्थान प्राप्त है, उसके बाद ग्रासनली में जाता है, फिर आपके पेट में चला जाता है, आमाशय और आंत में, छोटी और बड़ी आंत में लास्ट में चला जाता है, जिसमें पानी का अवशोषण सबसे अधिक होता है, कॉलन आप बोलते हैं उसे। नेक्स्ट सवाल, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद में संबंधित है? प्राण और दैहिक स्वतंत्रता इजी वाला सवाल है, आर्टिकल 21 में मिल जाएगा। इससे पहले पूछा गया था आपके राष्ट्रपति जो आपातकाल लागू करता है, कौन से जो आर्टिकल है उस पर लागू नहीं होगा, 20 और 21 था, जिसमें प्राण और दैहिक स्वतंत्रता जीने का सबको अधिकार है, वो नहीं रोक सकते। इक्कीस ए में क्या शिक्षा का अधिकार है, दो हज़ार दो एट्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है, और राइट टू आरटी एक्ट फिर 2009 1 अप्रैल 2010 में लागू हुआ था। क्रिमिनल केस कौन सा नहीं है? क्रिमिनल केस है, अब दो केस होते हैं, एक सिविल केस होता है, एक क्रिमिनल केस होता है। सिविल केस ज़्यादातर क्या होता है, दो व्यक्तियों के बीच में होगा, और क्रिमिनल केस में एक व्यक्ति होगा, और मतलब क्रिमिनल केस में क्या होगा, सरकार भी पैरवी करेगा, यहाँ पर वकील एक तरीके से एक सरकार का भी रहेगा। सिविल केस में दोनों का अलग अलग इंडिविजुअल वकील रहते हैं। अब नाम से स्पष्ट है, आपराधिक मामले में क्या है, एक तरीके से चोरी, हत्या, बलात्कार है, ऐसे मामले जिसमें दोषी के लिए दंड की मांग की गई हो वो आपराधिक है। सिविल केस कोई संपत्ति को लेकर हो सकता है, विवाद है, कोई आपका अधिकार है वहाँ पर दूसरा कब्जा कर लिया, वो थोड़े दीवानी मामले हो जाते हैं, सिविल केस में आ जाते हैं, जिसमें व्यक्तियों को कुछ जुर्माना, हर्जाना वगैरह देना पड़ता है सिविल केस में।
नेक्स्ट यहाँ पर सिविल सेवा में शामिल होने वाले पहले भारतीय हैं, अठारह में हुए थे सत्येंद्र नाथ टैगोर। शिवरात्रि कौन से हिंदी महीने में आती है? तो शिवरात्रि का आपको पूछा है फाल्गुन के महीने की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को, ठीक है। तो ये फाल्गुन मंथ की चतुर्दशी को, वो भी कृष्ण पक्ष की महाशिवरात्रि। एक सवाल स्किल इंडिया से पूछा गया, तो स्किल इंडिया का एग्जैक्ट ये नहीं मिला, इसकी अध्यक्षता से है। तो वैसे बात करूं स्किल इंडिया की, ये एक स्किल इंडिया का मिशन आया था जो 2015 में लॉन्च किया गया था नरेंद्र मोदी के द्वारा, जैसे नेशनल स्किल डेवलपमेंट मिशन भी कहा जाता है। बाकी मिनिस्ट्री है स्किल की, स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप। तो इस मिनिस्ट्री के जो मंत्री हैं वो श्री धर्मेंद्र प्रधान जो शिक्षा मंत्री है, राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर हैं। और ये मिशन का पूछा है तो अध्यक्षता ज़्यादातर प्रधानमंत्री हो सकता है इसका। बाकी आप कमेंट सेक्शन में बताना एग्जैक्ट क्या सवाल था। अब पार्टी जो टोटल आठ राष्ट्रीय पार्टियां हैं ना, उनके अध्यक्ष कौन है, उनकी स्थापना कब हुई है, पहले कब है, लेटेस्ट वाली पार्टी कौन सी है, ये ध्यान रखना। आपको स्पेशल यहाँ पर communist party of India CPI का पूछा, उनके अध्यक्ष है बिनॉय विश्वन विश्वम, बिनॉय विश्वम है। CPI communist party of India के अध्यक्ष है, जिसके 1925 में स्थापना हुई थी सीपीआई की। टोटल आठ राष्ट्रीय पार्टी में आपको ज़्यादातर पूछा जाता है सबसे पुरानी सबसे लेटेस्ट पार्टी कौन सी। लेटेस्ट तो 2013 में थी आपकी, आपको पता होगा, नेशनल पीपुल्स पार्टी, जिसके अध्यक्ष है कॉनराड संगमा। और बात करूं इसके अलावा जो इंडियन नेशनल कांग्रेस अठारह में पुरानी, ठीक है, तो इनके मल्लिकार्जुन खड़गे हैं वर्तमान में। वर्तमान अध्यक्ष के केस में यहाँ पर मैं बता रहा हूँ राष्ट्रीय पार्टियों के, जैसे कि ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस उन्नीस सौ अट्ठानवे में स्थापित है, बीजेपी पार्टी 1980 में हुई थी, जेपी नड्डा अध्यक्ष है वर्तमान में। बहुजन समाज पार्टी उन्नीस सौ चौरासी में स्थापना, स्थापना जरूर याद रखना, आने वाले शिफ्ट में सवाल यहाँ से भी बनेगा। मायावती अध्यक्ष है बहुजन समाज पार्टी की, ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस की है ममता बनर्जी, ठीक है। Bharatiya Janata party JP Nadda, communist party of India के अब अध्यक्ष तो मैंने बता दिया, यहाँ पर जनरल सेक्रेटरी पूछता है तो D Raja. Communist party of India उन्नीस में स्थापित है जो कि मार्क्सिस्ट है, इनके जनरल सेक्रेटरी है Sitaram Yechury. Indian National Congress से अठारह हो गया। नेशनल कांग्रेस पार्टी ये अलग है, उन्नीस सौ निन्यानवे में शरद पवार इनके अध्यक्ष हैं, कॉनराड संगमा है नेशनल पीपुल्स पार्टी। नालंदा मठ से एक सवाल है, एग्जैक्ट नहीं मिला है, ये वैसे बिहार में बहुत एक मठ है, नालंदा मठ है, तो इस पर क्या ऑप्शन और सवाल थे वो कमेंट सेक्शन में बताएंगे, जिनका आज था आपकी सेकंड सेट में एग्जाम। इस प्रकार से यहाँ पर बीस में से सत्रह सवाल का ये रिव्यू हो चुका है। और जो कैंडिडेट न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर देना इस एफर्ट के लिए। मिलते हैं इसके साथ नए वीडियो में जो थर्ड और फोर्थ शिफ्ट का रहेगा। जो कैंडिडेट टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं pdf फाइल के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सर्च करके भी आप कर सकते हो। दो सौ सत्तावन के आसपास फॉलोवर होने वाले हैं। मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।